YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो वहीं कर्नाटक में पिछले कई दिन से सरकार बनाने को लेकर चल रहा सियासी ड्रामा शनिवार को 4 बजे खत्म हो जाएगा, यानी कि आज 4 बजे खत्म हो जाएगा। और शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने येदियुरप्पा को आज शाम तक बहुमत साबित करने के अंतरिम आदेश दिए हैं। मतगणना के बाद कर्नाटक के राज्यपाल ने येदियुरप्पा को शपथ ग्रहण के बाद बहुमत साबित करने के लिए 15 दिन का वक्त दिया था। हालांकि बीजेपी की ओर से पेश किए गए वकील मुकुल रोहतगी ने सोमवार तक का वक्त मांगा था। बात अभी की की जाए तो विधायकों की संख्या बीजेपी के पास 104 विधायक हैं और बहुमत के लिए 112 विधायक चाहिए। वहीं कांग्रेस के 78 और जेडीएस के 38 मिलाकर 116 विधायक हैं। इसके अलावा कांग्रेस का दावा है कि 2 निर्दलीय विधायकों का भी उन्हें समर्थन मिला है। तो येदियुरप्पा को आज बहुमत साबित करना होगा। आज शाम को 4 बजे तक येदियुरप्पा को बहुमत साबित करना होगा, तभी येदियुरप्पा की सरकार बन पाएगी, बीजेपी की सरकार बन पाएगी। साथ ही आपको बता दें कि ये जो सियासी ड्रामा कई दिनों से चल रहा है कर्नाटक में, ये आज शाम को 4 बजे खत्म हो जाएगा। साफ हो जाएगा कि येदियुरप्पा 1 या 2 दिन के सीएम बनेंगे या फिर आगे भी सीएम पद पर बरकरार रहेंगे। तो कर्नाटक में आज सियासी ड्रामा खत्म होने वाला है। आज शाम को 4 बजे फ्लोर पर बहुमत साबित करना होगा। फ्लोर टेस्ट आज होने जा रहा है। साथ ही आपको बता दें, कांग्रेस की ओर से मांग की गई थी, लगातार राज्यपाल के फैसले का विरोध उनकी ओर से किया जा रहा था, जिसके बाद कांग्रेस ने मांग की, कांग्रेस जेडीएस का जो गठबंधन है उन्होंने मांग की कि फ्लोर टेस्ट करवाया जाए और जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट करवाया जाए। 15 दिन का वक्त देना सही नहीं है और इसी के चलते अब सिर्फ 24 घंटे उन्हें दिए गए थे और आज शाम को 4 बजे ये सियासी ड्रामा खत्म होने वाला है।